वार्तालाप की उद्देश वार्तालाप का उद्देश अपने संदेश को प्रभावोत पादक धंग से दूसरों तक पहुचाना है वार्तालाप में संदेश तभी सफल होता है जब भेजने वाला तथा सुनने वाला उसी एक ही धंग से समझे वार्तलाप की आफश्यक्ता अपने विचारों तथा भावनाओं को दूसरों तक पहुचाने में पड़ती है किसी भी संगठन में अपने लक्ष निर्धारित करने से लेकर अपने लक्ष को राप्त करने के लिए तथा लक्ष इस्थापित करने से लेकर योजनाय तैयार करने में भी वार्तालाब की अहम भूमिका है मानव तथा दूसरी संसाधनों का प्रवंदर प्रभावोत पादक ठंक सी करने निर्धेशन सदस्यों का मुल्यांकन करने नित्रित्व तथा व्यक्तियों को संगठन में भागिदारी के लिए आदेश देने के लिए भी वार्तालाब की आवश्यक्ता पड़ती है संगठन में व्यक्तियों की कारिक उशलता को नियंत्रित करने तथा सहायता करने में वार्तालाब का ही प्रियोग होता है अब